फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है INVESTLEARN चैनल पे। मैं हूं आप सबका दोस्त सी ए सोम जैन। फ्रेंड्स, हमारा आज का टॉपिक है सिनेमा घर के बारे में। जैसा कि आप और मैं, हम सब लोग मूवीज़ देखने जाते थे और मोस्ट से मोस्ट ही हमारी जो मेमोरी है, मोस्ट से मोस्ट ही हम लोगों ने मूवी देखी है। बट covid नाइन्टीन के चलते हुए ये कंपनी बहुत ज़्यादा खतरे में आ गई हैं। नौबत ये भी आ सक आ गई है, क्या ये कंपनीज अपने business को कंटिन्यू करेंगी, या जैसे कि हमने खबर सुनी है कि पीवीआर अपनी 56 ब्रांचेस क्लोज कर रहा है, इनॉक्स भी अपनी ब्रांचेस क्लोज कर रहा है, ये लोग अपने एम्प्लॉयज़ को ले ऑफ कर रहे हैं, क्या ये यहीं, यहीं सब रुक जाएगा या फिर ये अपना business ही बंद कर देंगे? तो फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो देखिए, मैंने निफ्टी का एनालिसिस, stock market का एनालिसिस, या आप stock market के अंदर ही नए हैं तो मैंने स्टॉक मार्केट फॉर business के 10 लेक्चर्स का एक कोर्स बनाया हुआ है। ये बहुत ज़्यादा अच्छे से मैंने सोच समझ के बहुत ज़्यादा मेहनत करके डिज़ाइन किया है, तो या तो आप ये खुद देख सकते हैं या अपने फ्रेंड को रेफ़र कर सकते हैं। तो फ्रेंड, आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए फ्रेंड, PVR और इनॉक्स, हमारे जो सिनेमा घर के स्टॉक जो stock market के अंदर लिस्टेड है वो हैं PVR and INOX. इनके quarter फोर के नतीजों की तरफ हम ध्यान देते हैं। Quarter four INOX and PVR का वर्ड वर्स्ट इफेक्ट हुआ है। फुटफॉल फरवरी से ही गिरना स्टार्ट हो गई थी। रीज़न क्या था? रीज़न कोई ब्लॉकबस्टर मूवी रिलीज़ नहीं हो रही एंड मिड मार्च में लॉकडाउन में लग गया था। तो मिड फरवरी में क्या हुआ था, कोई अच्छी मूवी नहीं आई, तो फरवरी का मंथ आपका ये ख़राब हो गया। अगर मेरे को कोई मूवी देखने जाए और अच्छी मूवी नहीं आई तो मैं फरवरी में मूवी देखने ही नहीं गया। और मार्च में मेरा सेंटीमेंट क्या ख़राब हुआ, 21 मार्च से लॉकडाउन लग गया, तो सिनेमा में सिर्फ 12 से 18 business डेज ख़राब हुए। जब भी ये quarter फोर वर्स्ट quarter देखा गया है अगर हम लास्ट 5 ईयर के प्रॉफिट से कंपेयर करें तो। और अगर हम quarter वन, ये देखिए फ्रेंड, अगर quarter वन हम अप्रैल से जून 20 वाला कंपेयर करें तो इसके अंदर तो एक भी दिन सिनेमा नहीं खुला है। अगर quarter थ्री के अंदर आपके 12 से 18 दिन खराब हो रहे हैं जब आपको लॉस आ रहा है, और अगर आपका quarter four, quarter one financial 21 के अंदर एक भी दिन अगर सिनेमा हॉल नहीं खुले तो लॉस आना तो पक्का है, और लॉस कितना आएगा उसकी हम एक्सपेक्टेशन भी नहीं लगा सकते। आइए ये देखिए, हमारी पहले तो कुछ ना कुछ हमारी फुटफॉल चलती रहती थी, बट अब ये लॉकडाउन चल गया है। कितना बुरा लग रहा है कि इस पिक्चर में कोई नहीं बैठा है और जो इनके मालिक है उनको कितना बुरा लग रहा होगा। आइए इस कंपनी की financial performance चेक करते हैं। ये इनॉक्स की है, ये पीवीआर की है। रेवेन्यू कितना है, इसने 376 करोड़ रुपए कमाए हैं, 376 करोड़। पीवीआर ने कमाए हैं 662 करोड़। तो अभी रेवेन्यू से देखने में तो पीवीआर एक बड़ी कंपनी लग रही है। Earning before interest and tax, ये देखिए इंटरेस्ट और टैक्स देने से पहले इसने कमाए हैं चालीस करोड़, इसने कमाए हैं फोर्टी एट करोड़। इंटरेस्ट फ्रेंड, यहीं पे आके कंपनी जो है मर जाती हैं। इतना अच्छा प्रॉफिट होने के बाद भी ये हाई डेप्थ पेइंग कंपनी है, इसके ऊपर 913 करोड़ रुपए का कर्जा है और इसके ऊपर कुल 20 करोड़ का कर्जा है। ये अब इसने अपना सारा डेप्थ उतार दिया, ये सारा इंटरेस्ट पुराने, इसके इंटरेस्ट पुराने लोन्स का है। इसका जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आया है वो सेवन एट्टी टू करोड़ का लॉस आया है और इसके पास कैश इन हैंड है सेवेंटी टू करोड़। और ये देखिए फ्रेंड, सेवन फोर्टी एट के करोड़ के बाद भी प्रॉफिट सेवेंटी फोर करोड़ के लॉस में फंस गई। अब आप देखना चाहें तो लॉस तो PVR का कम है, बट यहाँ पे कंपनी मरती कहाँ पे है, ये लॉस 913 करोड़ का लॉस। अगर ये कंपनी थोड़ा बहुत कमाएगी भी तो इसके ऊपर इतना ज़्यादा इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट इसे कमाने नहीं देगा। तो फ्रेंड आगे बढ़ते हैं। ये सब पता होने के बाद भी प्राइसेस में 52 वीक लो से 50% का बाउंस बैक आया है। आइए देखिए, मैं आपको बाउंस बैक दिखाता हूँ। ये देखिए हमारा 52 लो एक सौ साठ रुपये का था और यहाँ से 245 इनॉक्स। ये जून 12 को मैं वीडियो बना रहा हूँ और जून 12 के मैंने स्क्रीनशॉट लिए हैं। ये देखिए 245 पे शेयर चल रहा है। और यहाँ पे हम PVR का देखें तो इसने सात सौ बीस रुपये का लो बना रखा है। और देखिए अगर ये पच्चीस रुपये ऊपर माने तो एक हज़ार पचास रुपये का इसने प्रॉफिट, इसका लाइफ टाइम हाई कितना है, 52 वीक हाई कितना है, 2125। वहाँ से 718 से इसने 1050 का हाई बना लिया है। और आप सबको मैंने बता ही दिया है कि quarter थ्री के अंदर आपका, quarter फोर के अंदर लॉस है और quarter वन में आपका एक भी दिन सिनेमा हॉल नहीं खुला है। ये स्टॉक मार्केट में कोई नई बात नहीं है, यहाँ एक्चुअल न्यूज़ से ज़्यादा र्यूमर चलते हैं। एंड न्यूज़ यह है कि ये न्यूज़ ये देखी लॉकडाउन 2.0, लॉकडाउन 2.0 के अंदर सिनेमा हॉल खुल जाएंगे, तो ऐसे सेंटीमेंट बने और ये शेयर इतनी तेज़ भागे, सीधा 50% ऊपर जाके रुके। और ये देखिए अब will the magic of the big screen vanish, क्या आप जिस चाव से, जिस खुशी से और उल्लास से स्टॉक ये सिनेमा, सिनेमा में मूवी देखने जाते थे कोविड नाइन्टीन से पहले, क्या कोविड नाइन्टीन के हटने के बाद आप उसी उल्लास और हर्ष से मूवी देखने जाएंगे? तो आइए स्टार्ट करते हैं। अगर आप मूवी देखने भी जाएं, पहले तो सोशल डिस्टेंसिंग के रूल आपको अपने फ्रेंड के साथ मूवी एंजॉय नहीं करने देंगे। मल्टीप्लेक्स एसोसिएशन का कहना है कि कपल्स और फैमिली को साथ में बैठने दिया जा सकता है, बट ये खाली कहना है। अब देखिए जैसे ही हमारे कोरोना वायरस के केसेस बढ़ गए हैं, अब एक एक दिन में टेन टेन थाउजेंड केसेस आ रहे हैं। हमारे को ऐसा लग रहा है कि पूरा इंडिया फिर से बंद हो सकता है, बट बयान ही आ रहे हैं कि फिर से बंद करना इम्पॉसिबल है। तो अगर इंडिया ही बंद हो सकता है तो PVR तो खुलने का भी कोई पॉइंट ही नहीं है। जब सब नॉर्मल था तो सिनेमा की ऑक्यूपेंसी थर्टी परसेंट रहती थी ऑन एन एवरेज। मीन्स एक हॉल में अगर सौ सौ बंदों की सीटिंग कैपेसिटी है तो जब कोई अच्छी मूवी लगती थी तो सौ के सौ लोग आते थे। बट सुबह के भी शो होते हैं, दोपहर के भी शो होते हैं, इवनिंग के भी शो होते हैं, तो पूरे दिन की ऑक्यूपेंसी थर्टी परसेंट निकल के आई थी। बट सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स के बाद ये बारह से पंद्रह परसेंट के बीच में रह सकती है। इससे प्रॉफिटेबिलिटी पे भी असर पड़ेगा और इन कंपनीज को खुलने के बाद भी लॉस हो सकता है। चलो कंपनी खुल भी गई, उसके बाद एक खतरा क्या मंडरा रहा है, ओटीटी। ओटीटी क्या वाला है, जो आपकी नेटफ्लिक्स है, अमेजोन है, ये ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म है, ये ऑनलाइन स्ट्रीमिंग कराते हैं। अब आपको मूवी देखने के लिए बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। आप जैसे मूवी देखेंगे तो आपकी सात बजे की मूवी है, आपको ऑफिस से जल्दी निकलना पड़ेगा, आपको मूवी अपनी बाइक पार्किंग में साढ़े छः बजे लगानी पड़ेगी। बट अगर आप हाथ में आपके मोबाइल है, आप सोने से पहले भी मूवी देख सकते हैं, मतलब आपको बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट हो गया है। इसी वजह से ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म ने बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी गेन करी है। और ये पहले से ही देखा गया कि रिसेंट टाइम में कल्चर ये बहुत ज़्यादा प्रेशर में काम कर रहे हैं, किस वजह से पॉपुलैरिटी राइज हुई है नेटफ्लिक्स की और अमेजोन की। बट ये कहना गलत होगा कि ये लोग सिनेमास को टेक ओवर कर लेंगे, कि इनके आने के बाद अब आप लोग सिनेमा घर के अंदर नहीं जाओगे। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के अंदर ग्लोबली हाईएस्ट देखा गया है रिसेंट टाइम्स के अंदर। ऐसा हो सकता है कि over the top platform online streaming भी बढ़ेगी और सिनेमा भी बढ़ेगी, बट ऐसा कहना गलत है कि सिनेमा की अब डी ग्रोथ स्टार्ट हो गई है, इनका एल शेप्ड स्टार्ट हो गया है। एल शेप का क्या मतलब है, आइए मैं आपको एल शेप बताता हूँ। एल शेप का क्या मतलब है कि जो इनकी ग्रोथ थी अब वो नीचे नीचे गिर के अब इस लेवल पे सस्टेन कर जाएगी, अब यहाँ पे सस्टेन कर जाएगी। बट ऐसा नहीं होगा कि इतना नीचे आ जाएगा दिवालिया और फिर हो जाएगा इंसॉल्वेंट, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये कंपनीज आगे चलेंगी। अब आपको बताता हूँ इन दोनों शेयर में से कौन सा शेयर ज़्यादा अच्छा है, इनॉक्स बेटर पोजीशन में है या पीवीआर बेटर पोजीशन में है। लोअर फुटफॉल तो इम्पैक्ट दोनों ही कंपनी को करेगी, बट इनॉक्स नेट डेप्ट फ्री है, जैसा कि मैंने आपको बताया था। यहाँ पे देखिए इसके अंदर खाली 20 करोड़ का डेप्थ है और पीवीआर के अंदर 913 करोड़ का डेप्थ है। तो इनॉक्स बेटर पोजीशन में है, इसकी बेटर फाइनेंशियल फ्लेक्सिबिलिटी है। इसके पास 72 करोड़ का कैश है, जैसा कि मैंने यहाँ पे कैश भी डाल रखा है। यहाँ पे इसके पास 72 करोड़ का कैश है, पीवीआर के पास 220 करोड़ का कैश है। पी इनॉक्स का 15 से 16 करोड़ मंथली कैश बर्न होता है, ये देखिए। तो ये नेक्स्ट रेवेन्यू इसका विदाउट एनी रेवेन्यू ये अगले छः महीने में सर्वाइव कर सकती है। और इसके बाद 125 करोड़ के ट्रेजरी बॉन्ड्स भी हैं जो कभी भी लिक्विडेट हो सकते हैं, तो ये बिना एक्स्ट्रा एक्सटर्नल हेल्प लिए बहुत टाइम तक सर्वाइव कर सकती है। अब हम PVR का आउटलुक देखते हैं। अब PVR का आउटलुक देखते हैं, ये मार्केट लीडर है, इसके बाद 913 करोड़ रुपए का डेप्थ है, बट इसकी जो मार्केट डेप्थ प्रोटेक्शन मैट्रिक्स है वो सुधरी है जब इनने 1 अक्टूबर 2019 में अभी थोड़े ही टाइम पहले इक्विटी कैपिटल 500 करोड़ रुपए का क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशन प्लेसमेंट किया था। मीन म्यूचुअल फंड वगैरह और जो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर होते हैं, इंश्योरेंस वगैरह से इसने 500 करोड़ रुपए उठाए थे। PVR ने मोरेटोरियम लिया है इंटरेस्ट एंड प्रिंसिपल पेमेंट का till end of the August. जो छः महीने का आरबीआई ने इंटरेस्ट मोरेटोरियम दिया है वो PVR ने अवेल किया है। इसके बाद दो सौ सत्ताईस करोड़ रुपए इसका कैश है एंड प्लान है, प्लान है इसका, ये 300 करोड़ रुपए का Right Issue को 300 करोड़ रुपए मार्केट से उठा सकता है Right Issue को लेके। अगर आपने मेरी Right Issue वाली नई वीडियो देखी है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगा, तो आप Right Issue क्या होता है वो वाली वीडियो भी आप मेरी देख सकते हैं। तो फ्रेंड, इन सब के बाद, पूरी बात सुनने के बाद, पूरी वीडियो देखने के बाद हम कंक्लूजन क्या निकालते हैं। quarter वन आपका बिल्कुल ख़राब जाने वाला है और आपके जो प्राइस स्टॉक्स हैं वो fifty two week fifty two week लो से पहले ही पचास पचास परसेंट चढ़ चुके हैं। तो हमारी तो रिकमेंडेशन यही है और एक्सपर्ट्स की भी रिकमेंडेशन यही है कि दोनों स्टॉक से दूर रहा जाए। बट आप चाहते हैं कि थोड़ा बहुत स्टॉक एक्यूमुलेट कर लें तो आप इनॉक्स को, अगर आपको 100 खरीदने का मन है तो बिल्कुल 4-5 परसेंट ही लें, अगर आपको 10 खरीदने का मन है तो खाली एक शेयर लें। मतलब इसमें हैवी रिकमेंडेशन डालना तो बिल्कुल भी सही नहीं है। और क्या पता फ्यूचर में जाके इन कंपनी को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाए, ये बिल्कुल ही अंडर कैपेसिटी अपने टेन ट्वेंटी परसेंट कैपेसिटी पे ही काम करें। मतलब इनके 100 सिनेमा हॉल हैं तो ये खाली 10-20 सिनेमा हॉल ही काम करें। तो फ्रेंड, मैं होप करता हूँ आपने इस वीडियो से बहुत ज़्यादा लर्निंग मिली होगी और बहुत ज़्यादा आपको नॉलेज मिली होगी। अगर आपका क्या व्यू है सिनेमास को लेके, उसको फटाफट इस वीडियो को लाइक करिए और कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट करके अपना व्यूज़ बताएं। तो thank you friend watching this video, thank you friend, bye bye.